हेलो गाईश सभी को जय माता दी और आज हम दर्सन करने वाले हर दोई जिले के स्रवण देवी मंदिर के जो की माता सती के सक्त पीठों में से एक है लोक कता है कि जब भगवान सिव माता सती के पार्थिव सरीर को करूण करंदन करते हुए सारे जगत में भ्रमण करने लगे तब समस्त स्रष्टि को नश्ट होने से बचाने के लिए भगवान विश्मुने अपने चक्र से प्रहार करके माता सती के शरीर के कई टुकडे कर दिये जहां जहां माता सती के ये अंग के टुकडे धारण की यो हुए वस्त्र या आभूशन आद गिरे वहाँ वहाँ सक्त पीठ अस्तिक्तों में आए और उस समय माता सती का करण भाग यहाँ पर गिरा था और इसी से इस इस्थान का नाम सरवण देवी मंदिर पड़ा माता सरवण देवी की मूर्ती पासाण पंचमुकी है जो की यहाँ पर एक पीपल पेंड के नीचे प्रकट हुई थी वैसनो माता के दरवार के बाद यह दूसरी पंचमुकी मूर्ती है मंदिर के परिसर में ही एक विसाल यग्य साला है यहां पर नवरात्र के महीने में सत्चंडी यग्य होता है यग्य साला से थोड़ी ही दूरी पर प्रहलाद कुंड बना हुआ है जो यहां आस्था का सबसे बड़ा केंद्र है कहा जाता है यहां कुंड पाताल तक गया है और इसकी गहराई का आज तक पता नहीं लगाया जा सका है कुंड के सीर्स पर नर्सिंग भगवान की मूर्ती स्थापित की गई है जो की हर दोई सहर के प्राची मित्यास को दरसाती है वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज इसको लाइक कमेंट और जादे से ज़्यादा सेयर करें और चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर दी जैमाता दी